चैंपियंस, velocity, स्पीड के बारे में हमने बात कर ली है, एवरेज स्पीड पता कर लिया है, वेरिएबल स्पीड पता कर लिया है, यूनिफॉर्म स्पीड पता कर ली है। What is velocity? Velocity भी स्पीड है, याद रखिए। जो आप जितनी भी चीजें आपने velocity के स्पीड के बारे में पढ़ी है, सारी की सारी बातें स्पीड के बारे में भी है। फर्क क्या है? फर्क ये है जो टोटल डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है या डिस्टेंस अपॉन टाइम जो है दैट इज स्पीड, और डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम जो होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, आपको याद होगा डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में क्या फर्क होता है। हम यहां से घूम के यहां तक आ गए तो डिस्टेंस, लेकिन डिस्प्लेसमेंट यहाँ जीरो है क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह तक इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच में सीधी जो आपकी रेखा है, सीधा जो डिस्टेंस है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो है, यही होता है आपका डिस्प्लेसमेंट। मुड़ना नहीं है कहीं, सीधे जाना है, वो है आपका डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस में तो फर्क पता है। तो अगर डिस्टेंस अपॉन टाइम है तो स्पीड और डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम है, मतलब आपको स्पीड पता करनी है पर ऐसी दूरी की स्पीड पता करनी है जो एकदम सीधी थी, एकदम सीधा, ठीक है। तो वहां पे आप डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम करेंगे और डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम जो होगा that is velocity, that is velocity. जैसे मैं यहां से चला, ऐसे घूमकर मैं वापस यहां तक आ गया और मैं पूरा घूमा जो मैं, मुझे लगे चार मिनट, चार मिनट में मैं पूरा घूमकर यहां तक वापस रुक गया। स्पीड कितनी है? तो स्पीड क्या होगी? स्पीड में गोल घुमाऊं ना तो डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना होगा? टू पाई आर। अगर हम गोल घूम रहे हैं तो टोटल डिस्टेंस क्या कितना होगा बेटा? Two pi r, circumference of the circle है ना, सर्कल का डिस्टेंस टू पाई आर से निकालते हैं, तो distance is two pi r. Time कितना लगा? मान लेते हैं चार minute. This is your speed, this is your speed. Velocity क्या होगी? Velocity क्या होगी बेटा? Velocity मतलब डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। डिस्प्लेसमेंट कितनी हुई? यहां से चला वापस यहीं पर आ गया, डिस्प्लेसमेंट इज व्हाट? जीरो। तो डिस्प्लेसमेंट तो जीरो है अपॉन टाइम, तो velocity इज जीरो। तो अगर मैं गोल घूम रहा हूं, एक पॉइंट से वापस उसी पॉइंट पर आ गया, तो मेरी velocity जीरो है और जो स्पीड है वो कुछ ना कुछ होगी, वो आप निकाल लेंगे। तो champs, what is velocity and what is speed, आप सबको पता चल गया। अगर हम डिस्टेंस अपॉन टाइम करते हैं तो स्पीड, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम करते हैं तो velocity. इसका मतलब velocity है वहां, मतलब वो स्पीड है जिस स्पीड के पास डायरेक्शन है। सिंपल। अगर मैं किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में स्पीड निकाल रहा हूं तो velocity है। किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन की स्पीड अगर आपको निकालनी है तो velocity है। इनिशियल टू फाइनल पोजीशन के बीच में सीधी जो रेखा है, सीधी लाइन जो है, इस पूरे सीधे पाथ का जो स्पीड निकालनी है, उसको velocity बोल सकते हो आराम से। तो what is velocity and what is speed, you got to know. चलिए एक बार देख लेते हैं यहाँ पे कुछ बातें velocity के बारे में। Displacement covered per unit time, displacement covered per unit time, not distance covered per unit time. Okay, vector quantity है ये। हमने बात करी थी कि वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है। वेक्टर क्वांटिटी होती है जिसके बाद डायरेक्शन है और मैग्नीट्यूड दोनों है, तो उसके बाद डायरेक्शन मैग्नीट्यूड दोनों होगा, तो ये वेक्टर क्वांटिटी है। Can be positive, can be negative और जीरो। नेगेटिव भी हो सकता है, जैसे मैंने बताया अगर आप आगे जा रहे हैं तो आपका डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव, आप पीछे जा रहे हैं तो डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो डायरेक्शन बताता है, और डायरेक्शन और जो है डायरेक्शन जो है वो आप कैसे बताओगे, लिखोगे थोड़ी कि प्लस माइनस, सॉरी लिखोगे थोड़ी कि ईस्ट डायरेक्शन नॉर्थ डायरेक्शन, ऐसा तो होता ही है। अक्सर डायरेक्शन बताने का एक तरीका और होता है प्लस और माइनस। जैसे आप कार्टेशियन प्लेन पे या फिर जैसे आप नंबर लाइन पे देखते हैं कि अगर आप आगे की तरफ बढ़ रहे हैं तो प्लस, और आप जहाँ पे खड़े थे वहाँ से पीछे जा रहे हैं तो माइनस। तो माइनस मतलब आप पीछे आ रहे हैं, प्लस मतलब आप आगे जा रहे हैं। ओके, तो velocity भी प्लस माइनस हो सकती है क्योंकि डिस्प्लेसमेंट शायद उसमें प्लस माइनस रहा होगा। तो अगर velocity माइनस है इसका मतलब ये नहीं कि जीरो से भी कम हो गई velocity, that is not possible. अगर velocity माइनस है मतलब डिस्प्लेसमेंट उल्टी दिशा में हुई है, कोई पीछे आ रहा है और पीछे आते हुए हमने उसकी स्पीड पता करी है तो माइनस velocity आ गई। Got it champs? ओके, अगर डिस्प्लेसमेंट माइनस में है इसका मतलब, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कोई पीछे चल रहा है, उसको आगे जाना था पर वो पीछे आ रहा है। अगर वो पीछे आ रहा है तो उसका डायरेक्शन कैसे बताएँगे, ऑपोजिट डायरेक्शन नेगेटिव है ना। अगर कोई इस तरफ पॉजिटिव है तो यहाँ नेगेटिव होगा, कोई इस तरफ पॉजिटिव है तो दूसरी तरफ नेगेटिव होगा। नेगेटिव पॉजिटिव आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। अगर आपने इस तरफ दिस साइड इज पॉजिटिव तो इस side this side is negative, if this side is positive then this side is negative. आपको ऐसा कहीं रिटर्न में नहीं है कि यही पॉजिटिव यही नेगेटिव होगा, कि लेफ्ट पॉजिटिव ये डिस्प्लेसमेंट और velocity की बात कर रहा हूँ मैं, नंबर लाइन पे तो होता है, नंबर लाइन यहाँ मत इंक्लूड करना, नंबर लाइन अलग होता है, ठीक है। हमें अपने यहाँ पे हम अपनी मर्जी से नंबर लाइन रख सकते हैं, ऊपर नीचे दाएँ बाएँ आगे पीछे ऐसे कैसे भी। सिर्फ एक डायरेक्शन आपने पॉजिटिव ली है तो दूसरी वाली नेगेटिव ही होगी, इसको समझ लेना अच्छे से। तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है पता चल गया, velocity क्या होती है पता चल गई। अगर आपके पास velocity है इसका मतलब आप स्पीड पता करी है किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में, स्पीड है तो आपने सिर्फ डिस्टेंस अपॉन टाइम पता किया है कि हर टाइम के एक इंटरवल में आप कितनी दूर जा रहे हैं, दिशा से कोई खास मतलब नहीं है। ओके, तो ये नेगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। अभी मैंने करके दिखाया कि जीरो। चलिए speed vs velocity एक बार देख लो ध्यान से मैंने क्या क्या लिखा है। ओके, तो और बातें कर लेंगे इसमें हम। वो ये स्पीड स्केलर क्वांटिटी है, इसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होगा। Velocity वेक्टर क्वांटिटी है, इसके पास मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों होंगे।
ये बताता है कि कोई बॉडी कितनी तेज चल रही है, है ना, डिस्टेंस पर यूनिट टाइम। और ये बताता है कि कोई चीज कितनी तेज चल रही है और किस दिशा में चल रही है। Tells about the direction. Got it, not it? Yes, you got it. And it is very important to know, है ना। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो हमको समझाने जा रहा हूं, ये बहुत ज्यादा चीजें क्लियर कर देगा आपको velocity और velocity और स्पीड के बारे में। सर्कल अच्छा नहीं है क्या? चलिए तो सर्कल में थोड़ा और अच्छा ले लेता हूँ। सर्कल में इससे भी अच्छा सर्कल बना सकता हूँ और मैंने बना दिया। अब ध्यान से देखो चैम्प्स, बहुत ध्यान से देखना। अगर एक बॉडी है ए, और ये जो ए बॉडी है ये घूम रही है यहाँ पे, ठीक है, वो ऐसे ऐसे घूम रही है, ध्यान से देखना, और ये घूमकर वापस वहीं आ गई जहां से चली थी। क्लियर है? ये ऐसे घूम रही है और ये घूम के वापस वहीं आ गई जहां से चली थी। मेरी बात समझ में आ रही है चैम्प्स? ऐसे। तो अगर ये मान लेते हैं, अगर हम ये मान लेते हैं कि ये यहाँ पे थी, मान लेते हैं यहाँ पे थी ये बॉडी, और ये चलकर वापस यहीं पर आ गई, कैसे भी चलकर आ गई हो, ये चलकर वापस यहाँ पर आ गई, यहीं से लाना पड़ेगा, है ना। मान लेते पूरा चक्कर लग गया ये, ये वहां से चली थी, जहां से चली थी स्टार्टिंग में हम जहां से पता किया, वापस यहाँ पर आ गई। तो बेसिकली क्या है, बेसिकली ये जो बॉल चक्कर जो घूम रहा है, अगर इसकी स्पीड है three metre per second, three metre per second, अगर इसकी स्पीड है थ्री मीटर पर सेकेंड, यहाँ पे भी इसकी स्पीड है थ्री मीटर पर सेकेंड, यहाँ पे भी three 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 three, तो हर जगह इसकी स्पीड सेम है, हर जगह इसकी स्पीड सेम है, तो क्या velocity भी सेम है? क्या स्पीड बदल रही है? क्या इस केस में स्पीड चेंज हो रही है कि नहीं हो रही है? तो आप कहेंगे स्पीड इज चेंजिंग, हाँ या ना? स्पीड इज चेंजिंग, हाँ या ना? ना, वाई? क्योंकि यहाँ भी स्पीड थ्री थी, यहाँ भी थ्री, यहाँ भी थ्री, यहाँ भी थ्री, यहाँ भी थ्री, जब पूरे में एक स्पीड सेम है तो स्पीड इज नॉट चेंजिंग।
पर अगर velocity की बात करें तो velocity भी क्या होती है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। Velocity भी तो भी तो स्पीड जैसा ही होता है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इसकी दिशा बदल रही है। पहले ये देखो इधर थी, फिर ये देखो अगर मैं यहाँ पे देखो तो यहाँ पे ये इस तरफ जा रही थी चैम्प्स, ये ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रही थी, यहाँ पे नीचे की तरफ आने की कोशिश कर रही है, यहाँ पे इस तरफ जाने की कोशिश कर रही है, तो यहाँ से इस तरफ। तो डायरेक्शन हर बार अलग अलग है चैम्प्स, डायरेक्शन हर बार अलग अलग है। मैं इससे दिखा देता हूँ, एक बार डायरेक्शन ये, एक बार ये, एक बार ये और एक बार ये। तो डायरेक्शन हर बार बदल रही है। अगर डायरेक्शन बदल रही है तो velocity भी बदल रही है, क्योंकि velocity जो है वो डायरेक्शन लेकर चलती है। इस दिशा में, इस दिशा में, इस दिशा में, इस दिशा में। यहाँ इन, अगर मैं इसको मानता हूँ पी क्यू आर एस, तो at P Q R S, P Q R S हर पोजीशन पे magnitude is same, magnitude is same, magnitude तो सेम है, but directions, directions are not same. Direction same नहीं है। अगर डायरेक्शन सेम नहीं है तो velocity सेम नहीं है, क्योंकि velocity तो डायरेक्शन लेकर चलती है, velocity के पास डायरेक्शन होता है। तो मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन को मिलाकर velocity बनती है। तो मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों को मिलाएँ तो चीजें सेम नहीं मिलती हमें। That is the reason velocity is not same at P Q R S, but the speed is same at, at PQRS. Why? Because speed is a vector, uh, is a scalar quantity and it only has magnitude. तो चैम्प्स, वेक्टर और स्केलर समझने के बाद, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस समझने के बाद, स्पीड और velocity भी आप समझ चुके हैं। चलिए एक और बात करते हैं जल्दी से, इसकी यूनिट क्या होगी? यूनिट भी इसकी स्पीड जैसे ही होगी। Velocity is equals to, velocity is equals to displacement, displacement upon time. Displacement की यूनिट क्या होती है बेटा? मीटर। टाइम की होती है सेकेंड, तो मीटर पर सेकेंड इसकी, मीटर पर सेकेंड इसकी यूनिट होगी। Got it, champs? चलिए।